हम्म तो करें स्टार्ट। हाँ जी, हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग? सब बढ़िया? आई होप मेरे सारे भाई बहन बढ़िया ही होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यार एसडी भैया अपने दो चार दिन पहले एक मसारी की बढ़िया मस्त फाइनेंस रिपोर्ट शेयर करी थी, जिसके अंदर आपने ये भी बताया था कि ये मसारी के कुछ पांच दस एनालिस्ट है, टॉप एनालिस्ट है, और इन्होंने अपनी बास्केट में इन दो चार कॉइन्स को सेलेक्ट करा है जो कि कॉमन है, सभी के पोर्टफोलियो में ये कॉइन्स है, और ये कॉइन्स जो है दो हज़ार चौबीस के अंदर मस्त फट सकते हैं, क्योंकि भैया इनका तगड़ा ही ट्रेंड आएगा। जिस तरीके से आपने पहले मेटावर्स का और बाकी जो कैटेगरी से उनका ट्रेंड देखा था, तो अब जो ट्रेंड है इन कॉइन्स का आ सकता है, और उन ट्रेंड वाले कॉइन्स में भी ये दो तीन मस्त कॉइन है जो कि लगभग सभी टॉप एनालिस्टों की पोर्टफोलियो में रखे हुए हैं, तो इनके बारे में जरा सा डिटेल में बताइए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि भैया इनका क्यों ट्रेंड आ सकता है, ये करते क्या है और कहां पर इनको बाय करें, करने से कुछ होगा भी या नहीं होगा, या फिर हमारा लॉस हो सकता है, सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। Let's start the video. और टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर ही लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखो भैया अभी चल रहा है ईटीएफ का बढ़िया मस्त माहौल, लोगों को फोमो भी हो रहा है, और ट्विटर पे आप देख ही रहे हो कि बहत्तर घंटे पता नहीं कितने घंटे पांच दस तारीख की डेट आ गई, तो इस समय अगर कोई भी इमरजेंसी अपडेट आ गई ना तो वो Bitcoin को एक झटके के अंदर पचास हजार तक टच करा देगी। ये कोई बड़ी बात नहीं है अगर ईटीएफ अप्रूव हो जाती है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आपसे ये मौका चूक ना जाए बढ़िया लॉन्ग का या स्पॉट में बाय का, तो इसलिए टेलीग्राम को मस्ट ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अपन बात करते हैं सबसे पहले तो Bitcoin के बारे में कि भैया Bitcoin का भी करंट सीन क्या चल रहा है। आज है फ्राइडे, शायद आप इस वीडियो को सैटरडे संडे को भी देख रहे हो तो कोई बात नहीं, मैं सिंपल सा बता रहा हूँ, हम एक राइजिंग वेज के अंदर चल रहे हैं। राइजिंग वेज एक तरीके का बियरिश पैटर्न होता है, लेकिन फिर भी हम ये मान के चल रहे हैं कि राइजिंग वेज के अंदर अभी तो हम घुस चुके हैं वापस से, क्योंकि फेक आउट दिखा के Bitcoin अंदर गया था ना। और अब यहां पर मुझे क्या लग रहा है कि भैया डबल बॉटम तो आपको दिख ही गया होगा, यहां पर देखो, तो अब इस तरीके से हम वापस से थोड़ा ऊपर की तरफ जाते हैं तो लगभग सैंतालीस छियालीस हजार के चांसेस लग रहे हैं। और अगर यहां पर कुछ छोटी मोटी भी नेगेटिव अपडेट आ गई ना तो भैया इस तरीके से वापस से हम नीचे की तरफ जाएंगे। तो करना क्या है, वही तो मतलब की बात, आपने तो दोनों सिनेरियो बता दिए कि ऊपर जाके नीचे आएगा। करना यह है कि भैया स्पोर्ट वाले तो आज से कभी भी बाय कर लो, लेकिन जो फ्यूचर्स वाले हैं वो या तो देखो यहां पर मैं अपना लॉन्ग ओपन कर चुका हूं, तो यहां पर जिन्होंने भी लॉन्ग ओपन करा हुआ है वो तो कंटिन्यू रखना, और जिनको भी वापस से बड़ा मतलब बढ़िया क्वांटिटी में बीटीसी को बाय करना वो थोड़ा सा रुक जाना। जैसे ही आपको ब्रेकडाउन देखने को मिले ना भैया, दिमाग मत लगाना, उठा ही लेना, वरना ये जो अपॉर्चुनिटी है ना वो मिस हो जाएगी। अच्छा ये जो चार्ट है ना मैं कोइनेक्स का बता रहा हूँ, मैंने आपको देखो ऑनेस्टली बता रहा हूँ, यहाँ पर आप मेरे टेलीग्राम पे भी जाना, मैं खुद ट्रेड लेता हूँ, यहाँ पर आप खुद देख सकते हो। तो भैया मैं खुद इस एक्सचेंज को यूज कर रहा हूँ, इसलिए नहीं कि भैया इन्होंने कुछ पैसा वैसा दिया है, हालांकि मैंने सिर्फ एक वीडियो बनाया था, उसके बाद में मैं जेन्युइनली कह रहा हूँ कि मैं खुद इस पर ट्रेड कर रहा हूँ। रीजन ये है कि एक तो इनोनमस है, और इन एक्सचेंजों का क्या होता है कि ज्यादा सरकार इनको तंग भी नहीं करती और ये मस्त चलते रहते, छह साल इसको हो चुके हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि बाईबिट एमईएक्सी के अलावा आपको इस एक्सचेंज पे भी कम से कम अकाउंट तो बना ही लेना चाहिए। अगर मान लो उन एक्सचेंजों में जो मैं खुद यूज करता हूँ सबसे ज्यादा मैं बाईबिट और अपना एमएक्स यूज करता हूँ, लेकिन इसको भी मैं मस्त तरीके से यूज कर रहा हूँ क्योंकि इनोनमस एक्सचेंज है। तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है इसका, जरूर से आप इसको जाके देखना और सब कुछ चीजें आपको इसके अंदर पता लग जाएगी। अभी देखो वेलकम बोनस वगैरह भी चल रहे हैं, छह यूएसडीटी का वाउचर मिल जाएगा और बाकी अनाउंसमेंट वगैरह आप जाके चेक लेना, नए नए कॉइन्स यहाँ पर लिस्ट हो रहे हैं। तो एक ये हो गया कॉइनेक्स। अब अपन बात करते हैं सीधा उन कॉइन्स के बारे में जो कि बढ़िया तरीके से पंप हो सकते हैं, उनका ट्रेंड आ सकता है। पहला कॉइन है रेंडर। अभी करता क्या है पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ। देखो मान लो आपके पास जीपीयू नहीं है। जीपीयू क्या होता है? ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट, या फिर आप चिप वगैरह आती है ना कंप्यूटर की माइनिंग के लिए, आपके पास वो नहीं है और आपको चढ़ गया भूत माइनिंग का कि भैया मेरे को तो माइनिंग करनी है अब शुरू। तो आपको अगर जीपीयू चाहिए ना तो आप इस प्लेटफॉर्म के जरिए बड़े-बड़े जो जीपीयू है वो रेंट पर ले सकते हो और जो आप उसका पेमेंट करोगे वो रेंडर टोकन के अंदर करेंगे। तो मस्त जो जितने भी माइनिंग वाले शौकीन लोग हैं उनके लिए ये काम का आएगा। अब आपको लग रहा होगा कि यार मैं क्यों जीपीयू यूज करूं, मैं तो नहीं करता, तो इसका कोई यूज ही नहीं है। आप नहीं करते लेकिन बहुत से करते हैं, तो अपन को आम खाना है, गुटलियां नहीं गिननी है। तो करना क्या है कि भैया जैसे ही अभी तो ये राइजिंग वेज के अंदर चल रहा है डेली टाइम फ्रेम पर, भाई साहब ब्रेकडाउन होते ही अगर आपको 3.27 पे मिल जाए या फिर यहाँ पर तीनों एंट्री ये है आपके सामने। वैसे मैं क्या करूंगा ये सारे चार्ट आपको शेयर कर दूंगा, आप ये तीन एंट्री पॉइंट ध्यान रखना, 3 2 2, इन पे आपको इसको उठाना है। दूसरा जो कॉइन है वो है एकेटी या फिर आकाश। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ जो टॉप बड़े एनालिस्ट है ना, जैसे निक हो गया, पीटर हो गया, इन सबके पोर्टफोलियो में आपको ये देखने को मिल जाएगा। जैसे देखो एकेटी इनका है, आ, सेमी का, इसके अलावा केल, सेठ, यहाँ पर बहुत सारे जो बड़े एनालिस्ट हैं उनके पोर्टफोलियो में ये होल्डिंग के लिए है और ये एआई बेस्ड कॉइन है, तो भैया इनका समय आ सकता है। अब ये बेसिकली क्या है कि जैसे जो बड़े-बड़े डेवलपर्स होते हैं वो अभी तक Google cloud, Amazon web service, ये सारे सेंट्रलाइज जो, अ, क्लाउड कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म है उनको यूज करते हैं। अब ये क्या कॉस्टली भी होते हैं और हैकिंग का खतरा भी ज्यादा होता है क्योंकि सेंट्रलाइज होते हैं। लेकिन अभी क्या akash network जैसे जो मार्केट प्लेस है वो मार्केट में आ चुके हैं, जो कि बहुत सस्ते सुंदर टिकाऊ होते हैं उन डीफाई के डेवलपर्स के लिए जो कि एक क्लाउड कंप्यूटिंग बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं। लेकिन आपके मतलब की क्या बात है कि भैया मस्त कैटेगरी का कॉइन है और मस्त काम कर रहा है मार्केट में akash network, तो इसका जो टोकन है उसके ऊपर अपन को फोकस रखना है। और कहां पर क्या बाय करना है, देखो अभी तक आप अक्टूबर से लो ना तो ये 200, 250, 300% तक पंप हो चुका है। लेकिन हमें इसको कहां पर बाय करना है, यहां पर इसके अंदर भी एक राइजिंग वेज बन रहा है, तो इसका थोड़ा सा ब्रेकडाउन हो जाने दो, हम इसको उठाएंगे लगभग दो डॉलर के आसपास और लगभग 1.86 डॉलर के आसपास। यहां पर जैसे ही आपको मिले तो भैया बेझिझक आप उठाओ, होल्ड करो, क्योंकि बड़े एनालिस्टों के समेत मैं भी इसको कहीं ना कहीं उठाऊंगा, क्योंकि अभी थोड़ा क्या बहुत सारे कॉइन्स में पैसा डाल दिया, जैसे ही खुले बचेंगे <laughs> थोड़ा इसमें भी डाल देंगे। तो एक akash network है। अब तीसरा जो कॉइन है वो है बिटेंसर या फिर TAO. ये भी बड़े-बड़े एनालिस्ट जो है उनके पोर्टफोलियो में है। इसको अपन को कहां पर बाय करना है मैं आपको चार्ट के अंदर बताता हूं। इसको अपन को बाय करना है क्योंकि ये अक्टूबर से अब तक लगभग 700% सेवन एक्स तक हो चुका है। तो भैया अभी बाय करना थोड़ा सा रिस्की होगा, इसलिए हम इसको बाय करेंगे पहली एंट्री लगभग 230 डॉलर पर, और फिर हमें थोड़ा सा वेट और करना है। अगर थोड़ा और करेक्शन आ जाता है 50% का, थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा होता है, लेकिन हम ये भी है कि इसको यहां पर ही उठाएंगे 230 डॉलर और फिर 125 डॉलर। यहाँ पर एक 50 या 30 परसेंट पोजीशन आप ले लेना और फिर इसके बाद में यहाँ मैं इसको यहाँ पर इसलिए बाय करने की कह रहा हूँ क्योंकि देखो अगर चल पड़ा ना ये कॉइन तो फिर तगड़ा ही तरीके से पंप होगा और फिर हम इसको देखते ही रह जाएंगे कि भैया 125 पे आएगा तभी उठाएंगे, ठीक है। तो इसलिए तो मैंने तीन कॉइन आपको बताया, रेंडर, इसके अलावा akash network और TAO. तो इसके ऊपर थोड़ा सा रिसर्च करके जरूर से इन कॉइन्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने की कोशिश करना, सब्र कर लेना। अच्छे कॉइन्स है, बड़े एनालिस्ट अगर उसको उठा रहे हैं तो भैया कुछ सोच समझ के ही उठाए होंगे ये। और बाकी एक एडवांस में मैं अपना कॉइन बता देता हूँ, सोलाना। मैंने एक वीडियो बनाया था दो तीन महीने पहले कि भैया सोलाना 200-300 परसेंट पंप होने वाला है, आप मानो या मत मानो, करंट प्राइस है और लगभग 200-300 परसेंट ये पंप हो गया है। अब देख लेना दस हजार परसेंट वाला कॉइन जब मैंने बताया था उसके अंदर ये है। अभी क्या sol थोड़ा सा ठंडा होने आएगा पिचहत्तर और सिक्सटी सेवन डॉलर के आसपास, तब इसको आप उठा लेना, कोई डरने वाली बात नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको ये दो तीन चार कॉइन बताए। I hope आप इनके बारे में रिसर्च करोगे, रिसर्च करने के बाद ही कुछ इन्वेस्ट करोगे, because I am not a financial advisor, I am just your friend who is sharing personal experience and views. तो बस इतना ही था आज की इस वीडियो में। I hope दोस्तों आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और कोइनेक्स पे जाके आप जरूर से अकाउंट बना लेना, अकाउंट बना लेना और बाकी तो इच्छा हो पसंद आए तो Trading भी करना शुरू कर देना, कोई बात नहीं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।